ना कोई माया है। झगड़ा है सारा बनने में। अब माँ बन के बेटी की शक्ल देखोगी तो परेशानी होगी, सास बन के दामाद की बीमारी देखोगे तो परेशानी होगी, माँ बन के बेटा देखोगे तो दुखी होगे। अगर आत्मा ही है तो फिर तो ये सारा खेल मुझी में है ना। सागर के जोश से, सागर के जोश से मौज उठी, वो पलट के सागर से कहने लगी, मैं तुझसे हुई और तुझ में फना, तू और नहीं मैं और नहीं। ये सारा खेल ब्रह्म विलास है। ब्रह्म से ही उठ रही हैं लहरें, ब्रह्म में ही विलीन हो रही हैं। लेकिन मन परेशान क्यों हो जाता है? क्योंकि अपने अंदर ही कोई ना कोई मोह पैदा हो जाता है। जैसे निराकार होके मैंने ये माया फैलाई, अब साकार होके दूसरी माया फैला लेता हूँ, फिर अपनी माया में उलझन हो जाती है। निराकार होके जो माया फैलाई उसमें उलझन नहीं हुई, क्योंकि मैं अपने में ज्यों का त्यों स्थित रहा और इसको प्रकृति को अपने से अलग करके देखा। पर अभी जब खुद प्रकृतिस्थ हो गए तो अब ऐसा लगता है जैसे मेरे वाला जा रहा है, ये हो रहा है, वो हो रहा है, अर्जुन वाला मोह व्यापने लगता है। लेकिन इसका उपाय तो एक ही है कि आप अपनी दृष्टि साफ करो, ब्रह्म दृष्टि धारण करो। ये सब देह दृष्टि का नतीजा है। कौन जाता है, कौन आता है? पंच तत्व को तन रच्यो, जान्यो चतुर सुजान, जैते उपजय नानका लीन ताहे मैं मान। पांच तत्वों से शरीर पैदा हुआ, पांच तत्वों में विलीन हुआ जा रहा है। बीच में शोक करने योग्य क्या है? शोक करवाती है ममता, शोक करवाते हैं स्वार्थ, शोक करवाता है फ्यूचर का ख्याल, फिर क्या होगा, ऐसे कैसे होगा, वैसे कैसे होगा। ये सब जो फ्यूचर के ख्याल हैं ये परेशानी का कारण है। तो आप अपनी परेशानी को अपने आत्मा के निश्चय से दूर कर सकते हो। भगवान ने शायद इसीलिए पहले आपको मार्ग दे दिया कि जैसे पहले बाट रखा जाता है फिर सब्जी तौली जाती है। भगवान ने धीरज देने के लिए, हिम्मत देने के लिए, शक्ति देने के लिए पहले से ही आपको ज्ञान दे दिया कि ज्ञान के निश्चय से आप हर परिस्थिति को मिथ्या करके जान पाओ। परिस्थिति को भी सच मानोगे तो भी शोकाकुल होगे। परिस्थिति ही मिथ्या है।
कौन मुआ रे कौन मुआ, क्या हुआ, कौन बीमार है, कौन दुखी है, शरीर के कर्म शरीर पूरे कर रहा है। आप आत्म दृष्टि से देखोगे तो भीतर कोई हलचल नहीं होगी। देह दृष्टि में आ जाओगे, कुछ बन जाओगे तो उलझन पैदा हो जाएगी। अर्जुन ने जो इतना मोह में आ रहा था, आखिर क्या समझा? एक आत्मा की बात समझी उसने, एक ज्ञान की बात समझी उसने। बताया भगवान ने ये आत्मा का स्वरूप कैसा है, ना जायते न म्रियते न हन्यते वा कदाचन। अरे ये आत्मा ना आता है ना जाता है ना मरता है, जिसे शस्त्र काटे ना अग्नि जलाए, गलाए ना पानी ना मृत्यु मिटाए, वही आत्मा सच्चिदानंद मैं हूँ। जब ये निश्चय किया अर्जुन ने तो उसको पता चला ना मैं मरता हूँ ना मेरे वाला मरता है, कुछ भी नहीं होता है। इसी निश्चय से तो इतना बड़ा युद्ध कर लिया ना उसने। तो अभी हमको भी अंदर उस आत्म निश्चय में ही रहना है। और ये भी तो मन ही दिखा रहा है ना कमजोरी की बातें। कोई ज़रूरी तो नहीं कि जो विकल्प मन कर रहा है वैसा ही होगा, ठीक भी तो हो सकता है। हॉस्पिटल कोई ज़रूरी तो नहीं व्यक्ति जाता है तो कोई लास्ट स्टेज ही आ जाती है। प्रभु भावे तो बिन श्वास राखे। तो हम ऐसे मन के विकल्पों से घबरा क्यों रहे हैं? तो कोई परिस्थिति भी नहीं आई अभी तो। ऐसे ही मन विकल्प करता रहता है। लेकिन विकल्प करने की जगह हम अच्छा संकल्प भी तो कर सकते हैं, हम अच्छी बात भी तो सोच सकते हैं, हम राइट एटीट्यूड भी तो ले सकते हैं। क्यों अपने आप को कमज़ोर करें? क्यों किसी हालत के आगे वीक होकर के बैठ जाएं? और अगर मान लो मन कोई विकल्प दिखाता भी है तो भी ये सोच सकते हैं कि ईश्वर ने समय दिया है, पक्का कर लो, पढ़ाई पक्की कर लो, ज्ञान का निश्चय पक्का कर लो, अपने मन को समझा लो, अभी वक्त है हमारे पास। लेकिन ये एक बड़ी सच्चाई है कि हमारे डरने से, घबराने से हालत तो पलटेगी नहीं। होगा वही जो राम रची राखा, जो ईश्वर की तरफ से बना हुआ है वो आएगा ज़रूर सामने। साखी होके देखो, दृष्टा होके देखो, ये सब खेल है। अब ऐसे भी तो कितनों की बातें सुनते हो आप लोग, कितनों के घरों भी आते हो, लेकिन जहाँ कनेक्शन जोड़ लिया, वहाँ उलझन हो गई। कनेक्शन ही तो जोड़ा है, कोई ऐसा तो नहीं कि ऐसी खबरें पहली बार आपके कान से गुजर रही हैं, ऐसा तो नहीं कि ये दुख आपने किसी के देखे नहीं, कईयों का पता ले आए होगे हॉस्पिटल जाके, कईयों के यहाँ जाके पर्चा भी आए होगे, लेकिन अभी उलझन क्यों हो गई? क्योंकि ममत्व भाव आ गया, मेरापन आ गया। और इस मेरेपन के पीछे भावना क्या है? मेरे होने पने की, मेरे कुछ बन जाने की। तभी तो रोज बात चल रही है, तज देह उपाधि ब्रह्म रूप है, जैसे बिंदु भी तो सिंधु का ही रूप है। अरे ये देह उपाधि छोड़ तो तू तो खुद ब्रह्म स्वरूप है, आत्म स्वरूप है। आत्मा से आत्मा देखो, आत्म साक्षात्कार और क्या है? आत्मा से आत्मा साक्षात देखना, यही तो आत्म साक्षात्कार है। तो जहां भी जाओ आत्म दृष्टि से रहो ना, ब्रह्म दृष्टि धारण करो, तो आपको खुद महसूस होगा हर समय अंदर इस आत्म निश्चय से एक पावर बना रहेगा, एक शक्ति बनी रहेगी, एक जागृति बनी रहेगी। इस बात को आप फील करो। जैसे अभी थोड़ी देर आत्मा का ज्ञान सुना और लगा जैसे भार हल्का हो गया। अगर हर वक्त हम इस निश्चय में रहेंगे, पावर महसूस करेंगे कि नहीं? वीकनेस आएगी ही नहीं फिर। लेकिन जहां कोई दृश्य सत मान लिया, वहां आत्म निश्चय से गिर जाते हो, भूल पड़ जाती है, फिर देह दृष्टि में आ जाते हो, फिर हालतें सच लगती हैं, दुख सच लगते हैं, बीमारियां सच लगती हैं, लेकिन आत्म निश्चय से डिगो नहीं। मुखे जान मींजी जहां हरदम रहे थी। अरे मेरे को अपने स्वरूप की यादगिरी हर पल बनी रहे, हर समय मैं अपने निश्चय में ज्यों का त्यों कूटस्थ रहूं, हर समय मैं अपने ब्रह्म भाव में रहूं। मैं कौन हूं? मैं शुद्ध स्वरूप हूं, मेरा किसी से संबंध हुआ ही नहीं है। ये सब क्या है? जैसे रहट के घड़े, कुछ भर रहे हैं, कुछ खाली हो रहे हैं, कोई आ रहा है, कोई जा रहा है, आने वाला भी मेरे से ही प्रकट हो रहा है, जाने वाला भी मुझी में समा रहा है। ये सब खेल है, इसको खेल करके देखता हूँ। ये मेरी मौज है, ये मेरी बनाई हुई पिक्चर है। अब डायरेक्टर ने अगर पिक्चर बनाई और उस पिक्चर में वो ये देखता है कि कोई पैदा हो रहा है, कोई मर रहा है, कोई दुखी है, कोई बीमार है, कहीं अत्याचार है, तो वो एक एक कैरेक्टर को कितना प्रेज करता है कि अरे वाह, तुमने तो बड़ी अच्छी एक्टिंग की है, तुमने तो बहुत बढ़िया खेल खेला है। खुश होता है या दुखी होता है? वो हमेशा खुश होता है खेल को देख के, क्योंकि जानता है ये खेल मैंने ही बनाया, मेरे ही हुक्म है, इसको यहाँ बीमार हो जाना चाहिए, इसको यहाँ मर जाना चाहिए, या इसकी सास को ताने सुनाने चाहिए। डायरेक्टर क्या जानता है, मेरा ही हुक्म है। अब आत्मनिश्चय से देखो तो it's my will being done, ये सब कुछ मेरे ही हुक्म से हो रहा है, मैंने ये पिक्चर ऐसे ही बनाई है। अब जब मैंने ये पिक्चर बनाई ऐसे है तो फिर मैं दुखी क्यों होता हूँ? तमाशा तुझ में होता है, तमाशे में क्यों रोता है? तमाशा खुद ना बन जाना, तमाशा देखने वाले। गुरु हमें जागृत करता है, सुजाग करता है कि ये तमाशा तो तुझ में होता है, तो तमाशे में क्यों रोता है? ये तमाशा तूने ही बनाया है, तुझी में हो रहा है ये सारा तमाशा। बल्कि अगर इस तमाशे में रोया तो तेरा तमाशा बन जाएगा, गड़बड़ यहां से हो जाएगी। अगर तुम इस तमाशे को देख के रोए, खुद ही ने लिखा, और उसके बाद कॉलेज के बच्चों ने अगर एक्टिंग की तो भूल गया लिखने वाला, जूता लेके स्टेज पे चढ़ गया, बोला मारूंगा इसको। तो लड़का हंसने लगा, बोला ये जूता इनाम दो, जा नंगे पाँव घर, अब ये जूता इनाम चाहिए, मैंने इतनी अच्छी एक्टिंग की, तेरे जैसे कोई भुला दिया। तमाशा बन गया ना उसका। तमाशा खुद ही लिखा था, तमाशे में एक्टिंग हो रही थी, और सच मान लिया, जूता लेके स्टेज पे चढ़ गया मारने, उसका अपना ही तमाशा बन गया। तो हम सबको दादा भगवान ने सावधान किया है, तमाशा खुद ना बन जाना, तमाशा देखने वाले। अगर हम दुखी होते हैं, उलझते हैं, तो इसका तो एक ही अर्थ है ना, हम खुद तमाशा बन गए, हमारा ही तमाशा बन गया। तो इस बात से हम हमेशा अलर्ट रहें, सावधान रहें कि ये तो पिक्चर यूं ही बनी हुई है, खेल को खेल करके देखते आओ तो उलझन नहीं होगी। जब शिष्य को बोला था गुरु ने, बेटा मैं कौन तू कौन, तो उसने बड़ा साधारण लिया इस बात को। जब देखने गया, नौटंकी उनके उधर आई, सर्कस आई, सारा वो खेल देखने गया, तो सर्कस में देख रहा था बड़े मजे से, हाथी के ऊपर शेर बैठा था। गुरु भेष बदल के पास जाके खड़ा हो गया। बोला ये कौन है? बोला नीचे हाथी है, ऊपर शेर है। फिर थोड़ी देर में पूछे नीचे कौन ऊपर कौन? अरे भाई नीचे हाथी ऊपर शेर। फिर थोड़ी देर में पूछे ये ऊपर कौन नीचे कौन? अरे ऊपर शेर नीचे हाथी। उसको गुस्सा आ गया, बार बार एक ही बात करता है, पहचाना तो नहीं गुरु है, उसके ऊपर चढ़ बैठा। बोला आप समझ आया, नीचे तू ऊपर मैं। बोला बेटा ये तू कौन मैं कौन? अरे ये तो गुरुजी बोलते थे, होश आ गया। तो ये जागृति ना, थोड़ा ध्यान लगा, गुरु भीतर से सुजाग करता रहता है, जागृत करता रहता है। थोड़ा सा अंतर्मुख होके देखो, आपको महसूस होगा गुरु की आवाज कान में आती है। वो आपको धीरज देता है, शक्ति देता है, पावर देता है। अंग संग कैसे रहता है गुरु? वाणी के रूप में ही तो रहता है। बोध अंदर जो दिए उपदेश, सही सुजानित सो दरवेश। जो अंदर बैठ के उपदेश देता है, जागृति देता है। आप गुरु को बाहर से मिलते हो और जब आप मिलते हो गुरु आपके भीतर जा बैठता है और वो अंदर ही अंदर बोध देता रहता है। सही सुजानित सो दरवेश, पहचानना वो सही दरवेश है, बाहर वाला दरवेश नहीं। अगर बाहर वाले दरवेश में ये हिम्मत हो हमारे अंदर आ बैठे, दरवेश सच्चा वही है। जब वो अंदर आ जाए और कदम कदम पे प्रेरित करे, प्रेरणा दे, बोध दे, जागृति दे। और ये हो नहीं सकता कि जागृति ना मिलती हो, मिलती रहती है। जितनी स्टेबिलिटी है वो भी इसीलिए, लेकिन थोड़ा सा अपना भी पुरुषार्थ लगा लेंगे साथ तो बात बन जाएगी, हिम्मत और बढ़ जाएगी, ताकत और बढ़ जाएगी, पावरफुल हो जाएंगे। थोड़ा सा अंतर्मुखता की जरूरत है। ये सब तो सीन्स चलती रहती हैं। अब देखो ना, दादा भगवान ने जब पहले दिन ज्ञान सुना तो गुरु ने बोला तुम्हारे घर में जितने लोग हैं एक एक के साथ तुम्हें मरना पड़ेगा। दादा बोले मेरे घर में थे चालीस लोग, मेरे को तो टेंशन हो गई, मतलब मैं इतना दुख सहूंगा, एक एक के साथ मरना पड़ेगा। बोले मैंने गठरी बनाई संकल्प से और बाहर रख दी, भगवान जिसको ले जाना हो ले जाना, मैं आज के बाद शिकायत नहीं करूंगा। अब एक बात समझ सकते हैं, अगर सबसे पहले हम ही मर जाएं तो हमें किसी के मरने का शोक नहीं होगा।
तो अपना मरना क्या है? अपने अहम का मरना, जो हम बने बैठे हैं उसका मरना। अगर हम अपनी मौत पहले कर लें तो हमें किसी के मरने का शौक ही नहीं रहेगा। हम पहले मर जाएं, हम जिंदा बैठे हैं तो एक एक के साथ हमें मरना पड़ेगा, और क्या पता अगले को कुछ हो या ना हो, तब तक दुख से कहीं हमें ही ना कुछ हो जाए, पता नहीं खेल क्या बना हुआ है, मालूम है क्या? कुछ भी नहीं मालूम है। तो क्यों ना अंदर से अपनी इस मैं का खात्मा किया जाए, अपने इस अहंकार को विलीन किया जाए, जिसको सारी परिस्थितियां लग रही हैं। आत्मा तो निर्द्वंद है, द्वंद कहाँ पर है? जन्म और मृत्यु द्वंद है। ये द्वंद कहाँ है? देह अध्यास में, आत्मा में तो नहीं है। आत्मा निर्द्वंद है। सच्चिदानंद तू नित्य निर्द्वंद तू। जब तू निर्द्वंद है, तुझ में द्वंदी जोड़ों का खेल ही नहीं बना है, तो फिर शोक तो हो ही नहीं सकता। ना सुख है ना दुख है, ना जन्म है ना मृत्यु है, ना लाभ है ना हानि है, ना यश है ना अपयश है, ना निंदा है ना स्तुति है। कोई भी द्वंद्व मुझ आत्मा में तो है ही नहीं। मैं निर्द्वंद स्वरूप हूं, तो अपने आत्म निश्चय में खड़े हो जाए ना। जो अपने निश्चय में खड़ा है वो सर्व दुखों की निवृत्ति कर सकता है। जहां निश्चय का अभाव हो जाता है वहां बात खराब हो जाती है। तो बार बार निश्चय की परिपक्वता, फिर फिर अपने स्वरूप में खड़े होना, यही पुरुषार्थ है। आत्मदृष्टि, पहले से ही अलर्ट रहो। देखो अभी कोई बेल बजाता है, समझो आप घर में अकेले हो, तो सबसे पहले आप अपने ड्रेस ठीक करते हो। ठीक होते हुए भी जरूर एक बार हाथ कुदरती चला जाता है, अभी शर्ट ठीक कर लें, दुपट्टा ठीक कर लें। गीता भगवान बोलते थे, जैसे दरवाजे पे कोई आया, तुमने कपड़े ठीक किए ना, भाव भी ठीक कर लो, भगवान देखना है, भाव भी ठीक कर लो, ब्रह्म होके मिलने का है किसी से भी। अब ऐसी भावना अगर कर ली जाए तो देखो कोई भी हालत आपको चलायमान नहीं करेगी, क्योंकि आत्मा का ज्ञान तो समझा ही हुआ है, निश्चय तो भीतर है ही, पर वो जो निश्चय में स्थिति थोड़ी कम है वो डामाडोल कर देती है। पर अभी अपनी जड़ें सींचने का वक्त भी है।
बच्चों को जिस दिन डेट शीट मिल जाती है उस दिन से तो टेंशन हो ही जाती है। ना पढ़ने वाले भी कुंजी तो खरीद लाते हैं, चलो भाई अब शुरू करूं पढ़ाई, डेट शीट आ गई है। तो समझो कोई परिस्थिति का अल्टीमेटम भी मिल जाता है, होगा या नहीं होगा लीव it aside, लेकिन अपने अंदर एक परिपक्वता करने का समय तो है ना। ईश्वर ने हमें अपनी जड़ सींचने का मौका तो दिया, खेल चाहे कुछ भी खेला उसने। कई बार ऐसा देखा गया कि होता कुछ भी नहीं है, पर भगवान एक बार अंदर तक हिला के ना स्थिति तो पक्की करा देता है कि भैया अपनी जड़ मजबूत करो, तुमने बड़ा ढीला किया हुआ हिसाब किताब। देखा है कभी कभी बाप चुप रहता है, देखता रहता है, पेपरों के दिन है बच्चे कुछ नहीं, एक दिन उठा लेता है डंडा, उसके बाद सारे घर में ऐसा पढ़ाई का माहौल बन जाता है, कोई टीवी नहीं चलता, कोई आवाज़ नहीं आती, सारे अपने अपने रूम में चुपचाप पढ़ाई करते हैं। तो निराकार परमात्मा भी कभी कभी डंडा उठा लेता है हमारे सिर पे, कहता है बहुत टाइम बर्बाद कर लिया, चलो अब लीन हो जाओ अपने स्वरूप में, पढ़ाई में गहराई करो, ध्यान दो। और सच्ची तो है, कभी कभी कोई परिस्थिति नहीं होती, सब नॉर्मल चल रहा होता है ना, अभ्यास में भी ढील आ ही जाती है। लेकिन जब थोड़ा सा कोई परिस्थिति आती है तो आपको अपने अंदर से ही चिंता लग जाती है, और ये भी ख्याल आता है अभी तो ये सामने वाले की है, अगर मेरे दरवाज़ा खटखटा दिया काल ने, मैं कौन से निश्चय में हूं? ये भी उसकी कृपा है ना। खाली मोह नहीं दुखी करता, कभी-कभी अपने लिए भी तैयारी शुरू हो जाती है, अफसोस अपने लिए भी लगने लगता है कि अरे ऐसा काल झटका देता है तो भाई मैं भी तैयारी करके बैठूं, मैं भी अपने को स्ट्रांग कर लूं, मैं भी अंदर से मजबूत हो जाऊं, मैं भी ज्ञान की स्थिति पक्की कर लूं। तो God can do no wrong, गलत तो नहीं हो सकता। ये भी अब देखो, भगवान को करना हो तो कोई काम झटके से भी कर ले, लेकिन झटके से नहीं कर रहा, इसका मतलब वो पहले मेरी मजबूती चाहता है। हालत तो पता नहीं क्या होगी क्या नहीं, पर मेरी मजबूती तो चाहता है। मैं तो अपने निश्चय में खड़ा रहूं, मैं तो अंदर से आत्मा की निष्ठा करूं। ब्रह्म निष्ठा के सिवाय कल्याण नहीं होता है। ब्रह्म निष्ठा जरूरी है।
ज्ञान के निश्चय से अज्ञान का छेदन। कितना सुंदर बोला कि माली जैसे बगीचे में सफाई करता है। अब बहुत बड़ा बगीचा है समझो, सफाई करी उसने, एक एक कोने में घास का पत्तों का ढेर बना लेता है, आग लगा देता है उसको। अपने अज्ञान का वन जलाना हो, ज्ञान की अग्नि प्रज्वलित करो, अज्ञान का सारा वन जल जाएगा। ज्ञान अग्नि दग्ध कर्म, ये ज्ञान अग्नि ऐसी है सब कर्मों को भ्रमों को जला के खत्म कर देती है। ज्ञान के निश्चय से कल्याण होगा, बिना ज्ञान के किसी का कल्याण नहीं होता है। हर एक को अपने लिए ज्ञान की निष्ठा बहुत पक्की करने की है। कभी-कभी SATSANG सुनते सुनते भी ना एक भ्रम आ जाता है अंदर में, नहीं हमें तो दुख नहीं लगेगा, हमें तो मोह नहीं है। पर अगर आत्मनिष्ठा नहीं होती ना, कभी-कभी परिस्थिति के समय लहर उठ जाती है, पता नहीं चलता, उठ जाती है अचानक लहर, घबराहट हो जाती है, उलझन आ जाती है। इसीलिए निश्चय, ऐसे बोलते हैं ना जेंट्स लोग आसानी से नहीं रोते, फलानी बात हो गई, फलानी बात हो गई, जेंट्स लोग नहीं रोते। पर देखो कभी-कभी अकेले में रोते हैं, बीवी के पास बैठ के रोते हैं। क्यों? क्योंकि आत्मनिष्ठा तो नहीं है ना। जिसको जीव भाव है उसको हालत कहीं ना कहीं कमजोर बना सकती है। पॉसिबल है, ये ना बोलो पॉसिबल नहीं है, पॉसिबल है, पर आत्मनिष्ठा है तो आप गारंटीड हो अंदर से कि आपको कोई हालत हलचल में नहीं डाल पाएगी। इसीलिए निश्चय, स्वयं को जानना। जिस दिन अपने को जानना हो गया, जगत सारा खत्म हो गया। और ज्ञान सब ज्ञानड़ी ब्रह्म ज्ञानिक ज्ञान, जैसे गोला तोप का मार करे मैदान। तोप का गोला चले अगर, सारा मैदान साफ। एक निश्चय जब देह होने के संशय को खत्म करता है तो उसके साथ सारे जगत का संशय नाश हो जाता है। एक गोला खाली, मैं ब्रह्म स्वरूप हूं, काम खत्म।
दादा भगवान ने तो इतनी सुंदर औषधि दे दी है, सर्व रोग का औखद नाम। बड़ी कारगर दवाई है, करामती। एक निश्चय किया, करामत घट गई, मन के सारे गिले शिकवे दुख शोक अफसोस सारे खत्म। आत्मा में आनंद, आत्मा में रमण करता है तो आनंद में रहता है, आत्मा में रमण नहीं करता है तो आनंद में नहीं रह सकता है। देखो कभी कभी तैयारी करते हो, घर में कोई बुढ़ा होता है, मर जाएगा तो शायद मैं जाऊं भी ना, बाप को कुछ हो गया तो शायद मैं रोऊं भी ना, पर हो सकता है बाप को ना हो, बुढ़े को ना हो, जवान को हो जाए कुछ। फिर आत्म निश्चय संबंध रहत बनाएगा, मन ना तैयारी शुरू कर देता है। कोई बुढ़ा होवे घर में, दादा पर दादा, हमको क्या फर्क पड़ेगा, मेरे को भी कई बार कह देते ना जी मैंने तो जाना भी नहीं। वो तो ठीक है, बुजुर्ग व्यक्ति है, उससे कोई स्वार्थ नहीं, लेना नहीं देना नहीं, लेकिन जान भी तो बैठे हैं, कुछ भी संभव है। तो तैयारी किस चीज की? अपने आत्मा में जागने की तैयारी करो, अपने स्वरूप में जागृत रहो। मैं आप ब्रह्मानंद, मैनू वेद गाऊंदा, ऐसे निश्चय में रहो। कभी अपने अंदर संकल्प उठाओ कबीर की तरह, घड़ी एक विसरूं राम को तो ब्रह्म हत्या मोए होए। नहीं भूलना मुझे अपने स्वरूप से, मुझे कुछ बनना ही नहीं है। ये सब खेल को खेल करके देखना है और अपने आनंद में रहना है। ये मजबूती होनी चाहिए अंदर। जैसे एक पिक्चर देखते हो तो पिक्चर में भी तो सब तरह के सीन आते हैं, आप चलायमान तो नहीं होते हो। इसी तरह से ये जगत रूपी पिक्चर, जगत है जगते का सपना, ये सच कैसे हो गया? जैसे एक नींद का सपन है, अब नींद का सपना उठते हो तो पता है सपना था। जगत है जगते का सपना, ये जागृत का स्वप्न है, फिर ये भी कैसे सच हो गया? ये भी सच नहीं। जगत है जगते का सपना, ये सच कैसे हो गया? ये भी मिथ्या है। राजा जनक को गुरु ने क्या बताया? ना ये सच ना वो सच। भाई जो तू सपने में देखता है, मैं भिखारी हो गया, मैं गरीब हो गया, मेरा राज्य चला गया, फकीरी हालत में आ गया, वो भी सच नहीं। पर ये जो तू जाग के देखता है, मैं राजा, मैं इतना बड़ा, मेरा सिंहासन, मेरा राज्य, ये भी सच नहीं है। ना ये सच ना वो सच। जो आप देख रहे हो क्या वो सच है? वो भी सच नहीं है, मिथ्या है। जैसे जागते ही आपने सपने को मिथ्या जाना, ऐसे आत्म जागृति ये आपको दिखाएगी कि जगत स्वरूप से ही मिथ्या है, स्वभाव से ही मिथ्या है। इसको भी जानना है, क्योंकि मेरी जो सत्य बुद्धि है वो मेरी उलझन का कारण है। मेरी सत्य बुद्धि, मैं इसको सत करके देख रहा हूं। अब संकल्प की सृष्टि तो है, एक पिक्चर को भी सतबुद्धि से देख लो, <coughs> संकल्प हो जाए ये सच है, परेशानी खड़ी हो जाती है। अब जब संसार को भी आप सतबुद्धि से देख रहे हो, परेशानी खड़ी हो गई। अगर आप ही इसके लिए निश्चय कर लो कि ये मिथ्या खेल, तो आपको उलझन नहीं होगी। मैंने सत करके देखा है तो मैं परेशान हूं, मैं इसको मिथ्या करके जानता हूं, मैं आनंद में हूं। ये झगड़ा तो मेरे भीतर से शुरू हुआ है। ये मैं जान रहा हूं, मैं हूं, मेरे वाले हैं, मेरे वालों पे हालत आई है, मेरे वालों पर कोई परिस्थिति आ गई, अब मन उलझता है, कैसे होगा, क्या होगा, मैं कैसे संभाल पाऊंगा। तुम है कहां संभालने वाले? जो हालत भेजेगा वो संभाल भी करेगा। तुम्हारे से बड़ा भी तो कोई बैठा है, तुम माता पिता हो तो तुम्हारा भी तो कोई माता पिता बैठा है।
क्या मालूम संयोग क्या से क्या बने। ब्रह्मज्ञानी की स्थिति देखने भेजा शिष्य को, वो आया था गुरु के पास ज्ञान लेने के लिए। पूछता है ब्रह्मज्ञानी की स्थिति क्या होती है? तो गुरुजी पूछ बैठे, बेटा दिखाऊं या बताऊं? दिखा दीजिए। भेज दिया देखने, फलां फलां जगह हमारा भगत रहता है, चले जाओ और ब्रह्मज्ञानी की स्थिति देखाओ। जाके देखा शादी वाला घर था। पहले तो माथा पीट लिया। ब्रह्मज्ञानी की स्थिति देखने भेजा है गुरु ने शादी वाले घर में। एक बार तो मन हुआ लौट चले, सोचा आए हैं तो चलो मिलते चलें। पता किया भाई ब्रह्मज्ञानी ये कहाँ है? बोला उसके तो बेटे की शादी है, और काम खराब, बेटे की शादी है, अगला बिजी होगा। गुरु कह रहा ब्रह्मज्ञानी की स्थिति देखाओ। ढूंढते ढूंढते बड़ी मुश्किल एक कोने वाले कमरे में मिला वो, और बैठ के मशीन पे कुछ सिलाई कर रहा है। जाके मिला, गुरुजी ने भेजा है, आप ये क्या कर रहे हैं? बोला कफन सिल रहा हूं। अब था तो सांसारिक व्यक्ति, ताजुब में आ गया, जिसके घर में बेटे की शादी है वहां कोई नाम भी ना ले ऐसा, और ये बैठ के कफन हाथों से सिल रहा है। भाई क्यों सिल रहे हो कफन ऐसे शादी वाले ब्याह वाले घर में, क्या हो गया? कह रहा है अभी ये मेरा बेटा जो है ना शादी करके आएगा, अंदर आते इसके पेट में दर्द होएगा, मर जाएगा, उसके लिए पहले कफन सिल के रख रहा हूं, हौच पौच हो जाएगी उस टाइम। बोला जब तुमको सारा कुछ मालूम है तो शादी क्यों कराते हो? बोला ये योगी था पिछले जन्म में, जो लड़की शादी करके आ रही है वो भी योगी थी, बस एक दूसरे को देखा, शादी का ख्याल आ गया और कुछ नहीं हुआ, कोई विकारों का भोग का संकल्प नहीं हुआ, खाली शादी का संकल्प हो गया। मेरा बेटा पूरा योग युक्त था, सिर्फ उस संकल्प के कारण ये शादी करनी पड़ रही है, उसने तो मरना है उसके बाद। ये लड़की बोला इसका आगे का योग मेरे से पूरा होना, ये अभी पूर्ण नहीं थी, योग भ्रष्ट थी, तो अब श्री मानव के पास आना था, इसने मेरे पास आना है, मैं इसको ज्ञान सुनाऊंगा, इसकी स्थिति पूरी करूंगा। सुना हुआ होगा दृष्टांत कई बार, तो पता नहीं ना कहां से क्या खेल बना हुआ है। इसीलिए बोलते हैं बी सीयर not doer.
जब हम करने वाले बन जाते हैं तो हिम्मत हार बैठते हैं, सीयरशिप में आ जाते हैं, तो बड़े से बड़ा काम भी अपने ही हाथों से हो जाए, उलझन नहीं होती है, स्ट्रांगनेस रहती है, मजबूती रहती है, पावर रहता है अपने अंदर। जब बन जाओगे कुछ, वीक हो जाओगे, पर जब अपने निराकार स्वरूप में ज्यों के त्यों स्थित रहोगे, बहुत शक्तिशाली हो जाओगे। एक सत्संगी आती थी, उसकी बेटी का डेथ हो गया। कहती है जब ये पैदा हुई तब भी सजाया, कहीं शादी पार्टी जाती थी तो भी सजाती थी, स्कूल जाती थी तो भी तैयार करती थी, शादी हुई तो भी सजाया मैंने इसको, तो अब क्या हुआ, अब अगर मर गई तो क्या हुआ? कहती है अब फिर सजा दूंगी। माँ ने बैठ के उसको सारा तैयार किया और अर्थी उठवाई। इतनी हिम्मत कैसे आ गई? भगवान हम लोगों से पूछते थे उसको इतनी हिम्मत कैसे आई? जवाब एक ही होता था, माँ तो नहीं कर सकती थी, पर जब माँ पना गया उसका, तब इतनी शक्ति आ गई उसके अंदर। तो देहाध्यास में है कमजोरी, आत्मा की स्थिति में है मजबूती। इसीलिए गुरु कहता है आत्म निश्चय करो, फिर फिर अपने को आत्मा करके जानो, फिर देह अध्यास गवाओ, फिर अपने को पक्का कराओ। तभी तो गुरु कह रहे हैं मान ना मान तू है भगवान। पर हम कहाँ पहुंच जाते हैं? देह की स्थिति में। कल शाम को भी इतनी अच्छी बात चली कि ये आध्यात्म की जो यात्रा है ये भी शुरू करो आत्मा हो करके। जैसे लड़की घर में ही शादी हो गई, मायके में ही, घर से ही बहू बन के निकली किसी परिवार की, तभी तो जीवन दूसरा शुरू हुआ ना। हम भी जब ज्ञान सुनते हैं आत्मा होके सुने। अभी भी अगर ज्ञान सुन रहे हो, देह बन के सुनोगे तो आपको लगेगा हमने आपको कंसोल किया, लेकिन आत्मा होके सुनो, आपको लगेगा मेरी शक्ति कई गुना बढ़ गई, अनंत हो गई मेरी शक्ति। ध्यान देना, देह होके सुनोगे तो लगेगा एक कंधा मिल गया रोने के लिए। देह होके सुनोगे तो फिर मन एक ढीला पड़ जाएगा, हालत आई फिर आऊंगा बताऊंगा, ये फिर मेरे को मजबूत कर देंगे। लेकिन नहीं, मेरे को मजबूत होके रहना है। हमारे भगवान बोलते थे अगर कोई परिस्थिति आई हम तुम्हारा दर्शन करने आएंगे कि मेरा बच्चा मुंह ऊंचा करके बैठा है, और अगर तुम दुखी हुआ तो मैं चप्पल साथ लेती आऊंगी, वहीं मारूंगी आके कि इतने दिन घास खो दी थी SATSANG में बैठ के। ऐसे डराते थे हम लोगों को। और डराते भी क्या थे, हमको लगता था ये यही कुछ करेंगे, क्योंकि जब कोई वीक पड़ जाता था तो फिर उनको जोश आ जाता था। बोलते थे कमज़ोर आदमी को मेरा दिल करता है इसके सिर में मुक्का मार दूं, मेरा दिल करता है इसके पैरों में पत्थर बांध के समुंदर में डुबवा दूं। जोश आ जाता था उनको। <coughs> क्यों? बोलते थे दादा के बच्चे इतने कमज़ोर नहीं हो सकते, दादा भगवान के बच्चे इतने ढीले नहीं हो सकते कि कोई हालत आए और हमें जाके उनको धीरज देना पड़े। यहाँ दर्शन करने बराबर जाएंगे कि देखो दादा के बच्चे आज कैसे ऊंचा मुंह करके बैठे हैं। शेर उसी को सब कहते हैं जो अपने पैरों पर खड़े हैं, और अपने पैरों पर खड़े होना माना अपने निश्चय में रहना, अपने स्वरूप में जागृत रहना, निश्चयात्मक बुद्धि हो जाए। वैसे भी देखो अभी शाम को सब लोग होली जलाएंगे। होली जलाने का अर्थ क्या है? भक्ति रूपी प्रहलाद की भगवान ने रक्षा की अग्नि में, और बुराई रूपी होली जल गई। हम क्या करें? बाहर की होली जले ना जले, लेकिन इस देह अध्यास की होली जल जाए, ये जो आवरण है ये जल जाए, तू आत्मा ज्यों का त्यों सुरक्षित हो जाए। बाहर से लकड़ियां जलाने से कुछ नहीं होता, उसमें भी इतना सुंदर दिखाते हैं, रोटी बना लेते हैं मोटी सी, उसमें धागा लपेट देते हैं, रोटी पूरी पक जाती है उन लकड़ियों पर, उस उपलों पर, और धागा बिल्कुल नहीं जलता। आज तक ईश्वर इस वायदे पर पूरा है, है ना पूरा, कि जो मेरी शरण आ गया अनन्य भाव से, हर परिस्थिति में मैं उसका रक्षक हूं। तो यही तो बात है। अगर हम अपना देह अध्यास समर्पित कर देते हैं सच्चाई से, गुरु हमारे आत्म भाव का रक्षक बन जाता है, पहरे पे बैठा है, हर समय सुजाग जागृत रखता है हमें।
बल्कि आप देखोगे कोई भी परिस्थिति के समय ज्ञान अंदर ज्यादा चलता है, ज्यादा रोलिंग है ज्ञान की। ऐसे लगता है जैसे कोई सुषुप्ति का ज्ञान भी उठ खड़ा हुआ है अंदर से। कब के सुने हुए पॉइंट्स, कब की सुनी हुई बातें। कौन है, कौन बैठा है बोध रूपों के भीतर? अरे भगवान तुम ही तो बैठे हो, हम तो भूल भाल गए थे, अचानक कहां से सब ध्यान आने लगा, ये रोलिंग कैसे चलने लगी, कौन मुझे मजबूत बना देता है? यहां पता चलता है बोध स्वरूपों के गुरु भीतर बैठ गया है। वाणी गुरु, गुरु है वाणी, विच वाणी अमृत सारे। वाणी गुरु कहे सेवक जन मान्य प्रत्यक्ष गुरु निस्तारे। अशोक आत्मा में शोक कैसा, निर्द्वंद आत्मा में द्वंद कैसा, ये प्रत्यक्ष निस्तारता है गुरु। वाणी रूप में हमारे संग हो जाता है और हर परिस्थिति से उबार ले चलता है, हर परिस्थिति को पार करा देता है। आप देखो ना, एक वृक्ष को पानी से सींचा जाता है, है ना? पानी से ही पहले बीज प्रस्फुटित हुआ, फिर सींचा गया, और आजीवन लकड़ी पानी में नहीं डूबती। डूबती है लकड़ी? कभी नहीं डूबती पानी में। तो जब तुम भी अपने मूल को याद रखोगे, डूब सकोगे? कभी भी नहीं डूबोगे। शेर का बच्चा कभी शेर की गर्जना से डरता है? शेर का बच्चा, शेर जब गजगोर करता है, क्या वो कभी भयभीत होता है कि अरे पिताजी इतना गजगोर कर रहा है, मेरे को तो डर लग रहा है? नहीं, बल्कि वो बाप को देख देख के, सुन सुन के सीख जाता है, वो भी चीखने लगता है साथ, गजगोर करने लगता है। तो ईश्वर की तरफ से कोई गजगोर होती है। जब आप खुद ईश्वरमय हो तो नहीं घबराओगे, पर वो ईश्वर और तुम जीव डर जाओगे। बकरी तो डरेगी ना, बकरी अगर शेर की आवाज सुन लेगी बकरी डर जाएगी, पर शेर का बच्चा वो नहीं डरेगा।
तुम बकरी बन जाओगे देह अध्यास वाली जीव। बकरी को तो डर है भाई, बकरी बेचारी तो बड़ी परेशान है, बकरी को घबराहट है, पर शेर को नहीं है। बकरी को सहारा चाहिए, शेर को नहीं चाहिए। बकरी को झुंड चाहिए, शेर को झुंड भी नहीं चाहिए। तो क्यों नहीं अंदर से खुनकी में आते हो? क्यों नहीं एक ठप्पा लगा के बैठते हो, I am that? देखो फिर जगत की बकरियां तुमसे डरेंगी। क्यों नहीं अंदर गजगोर करते हो, नथिंग is new, कोई नई बात है क्या? ऐसा गजगोर करो मन के विकल्प सारे गिर जाएं। मन के विकल्पों को हटाना, गिराना, ये भी हमें आता है। कैसे? एक गजगोर काफी है। मन एक विकल्प लेके नजदीक नहीं आएगा। पान कोई आपके वाला भी आपसे कोई बात करेगा, आप कह सकते हो कोई नई बात है क्या? होनी हो कर रहे, अनहोनी नहीं होए, ए मार्ग संसार में नानक थिर नहीं कोए। ये आवाज निश्चय का अंदर से आ सकता है, ये निश्चय उठ सकता है भीतर से, अगर हम कोशिश करें, अगर हम मजबूत बने, अगर हम खुद पावर में रहें। इतना होगा कि मजबूती दे भी पाओगे, मजबूत अपने को कर लोगे ना, मजबूती दे भी पाओगे। हमारे यहाँ परंपराएं उल्टी हैं। हमारे यहाँ बड़े इतने डोल जाते हैं कि बच्चों को ही कोई नहीं होता संभालने वाला, जबकि बड़ों को अपने बड़प्पन में अडोलता में रहना चाहिए। लोकारित तो दूर की बात हो गई ना, पहले तो किसी को संभालने की तक ताकत होवे अंदर, इतने सामर्थ्यवान बनो। वैसे कहते हो माँ बाप हैं, माँ बाप हैं, माँ बाप का फर्ज क्या होता है? खुद रोने बैठ जाना। सामर्थ्यवान बनो, अगले की भी हिम्मत बन के खड़े हो जाओ, ये होता है। माता पिता तो तब जब तुमने बचपन से लेके बच्चों को हर परिस्थिति को जूठ करके दिखाया, हर चीज के लिए देख धप्पा कर दिया इसको, अब मेरा बेटा तू खुश हो जा, ऐसे हो जा, किया ना, तो अब क्या हो गया?
अब भी तो हिम्मत बन जाओ सबकी, खुद हिम्मती बनो और हिम्मत बन जाओ दूसरे की भी। वो भी लड़खड़ाए, बोलो भगवान है ना, कोई डरने की जरूरत नहीं है। अरे आप नहीं सोचते हो, बोलो नहीं मैं नहीं सोचता हूं, क्योंकि मुझे पता है तेरा परम पिता हमेशा तेरे साथ है। कोई नई बात नहीं है दुनिया में। तू भी धीरज मत खो अंदर से, देख मैं मजबूत हूं तू भी बन, ये हिम्मत रखो। ये क्या बात हुई कि हम खुद ही यूं यूं होने लगे? सच की नाव हिल जाए कोई डर नहीं, डूबनी नहीं चाहिए, डूबनी नहीं चाहिए ये नाव। हिल गई कोई बात नहीं, चलो फिर स्थिर कर लेते हैं, लेकिन डूबनी नहीं चाहिए बिल्कुल भी। स्ट्रांगनेस होनी चाहिए। जहां भी जाके बैठो, यूं नहीं यूं, शिवो हम बोलो आ जाओ, जिसको आना है आ जाओ। पहलवान कैसे जाता है मैदान में? ऐसे चौड़ा होके जाता है, दूसरा पहलवान पहले ही डर जाए, भैया इतना चौड़ा होके आ रहा है। इतना ब्रह्म स्वरूप हो जाओ, इतनी गजगोर करो, आने वाली हालतें भी डरने लगे, कहीं हमारी टांगें तो नहीं टूटने वाली इसके यहाँ जाके। तुम लोग जहां बैठोगे ऐसे कंधे सुकोड़ लोगे, मुंह नीचे कर लोगे, इससे क्या हालत चली जाएगी? ऐसे करने से हालत चली जाएगी? नहीं, ऐसे होके बैठो, स्माइलिंग फेस लेके बैठो, बोलो मेरे घर में कोई मरता ही नहीं है, काल की मजाल ही नहीं मेरी दहलीज पार करे, मेरे यहां तो कुछ होता ही नहीं है। दादा ने बताया आत्मा अमर है, अविनाशी है, मेरे को तो ये ज्ञान पक्का है। बाकी रही नाम रूप की बात, नाम रूप नाश है, ब्रह्म का प्रकाश कभी खत्म होता है क्या? ब्रह्म का प्रकाश तो सदा है। ब्रह्म का प्रकाश कभी ऐसा नहीं कि हम कहें अभाव हो गया, सत्य का तो अभाव ही नहीं होता। असत्य का भाव हमने पहले ही छोड़ दिया। शरीर तीन कालों में सत्य नहीं है, है ना? तो ये सच नहीं हो सकता ना, क्योंकि तीन काल में इसकी हस्ती नहीं है। लेकिन आत्मा की हस्ती तो तीनों कालों में है। तो सत्य का अभाव नहीं हो रहा, असत्य का अभाव ही नहीं हो रहा, काम खत्म। ये है ज्ञान असली, जो हिम्मत देता है, ताकत देता है, मजबूत बनाता है, अपने स्वरूप में खड़ा करता है। शिवोहम का डंका बजा लो जिसका जी चाहे।
भगवान क्यों आता है? राम नाम के हीरे मोती मैं बिखराऊं गली गली, ले लो जिसका जी चाहे मैं शोर मचाऊं गली गली। आ भी गए हो, राम नाम का मोती भी लेना है, तो फिर ये मोती डालने के बाद तुम्हें नकली कांच पहनने की क्या जरूरत है? सत वस्तु प्राप्त हो जाने के बाद मिथ्या में मन कैसे अटक सकता है? स्वयं को सत्स्वरूप जानने के बाद मिथ्या जगत में निष्ठा किसकी हो सकती है? अपने ज्ञान के निश्चय में भरपूर हो जाओ। पीछे एक के घर कुछ ट्रेजेडी हुई, हम तैयार हुए जाने को। बहुत यंग डेथ था उसके हस्बैंड का, अच्छा भला गया जॉब पर और दोपहर को लौटता था वो, बस के ही नीचे आ गया चलते चढ़ते चढ़ते बस में। तो हमने पता चला जब फ़ोन किया, हमने कहा हम अभी आ रहे हैं। बोले आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। इतना उसने हमको अच्छे से धीरज दिया। आप रात को, हमने कहा नहीं हम तो आ ही रहे हैं, तुम कितने भी ठीक हो, लेकिन बड़ा लगा शाबाशी है अगले की। अचानक एक मिनट में घर उजड़ गया, एक मिनट में सब कहानी पलट गई। अच्छा भला आदमी का खाना बना के वेट कर रही है और डेड बॉडी घर में आ गई। लेकिन अगला हमको कह रहा है आपको आने की आवश्यकता ही नहीं है, तो बिल्कुल ठीक हूँ, आप पास ही तो हैं, ज्ञान मेरे साथ ही तो है। और इतना माहौल आसपास का खराब, और हमने जाके देखा उसके चेहरे की स्माइल ही नहीं खत्म, वही स्माइलिंग फेस, वही मिलने का ढंग, वही प्यार अंदर परमात्मा का। तो समझ में आया ना, एक्चुअली ज्ञान भीतर गया है। ये जो मेहनत आप लोग करते हो ना, आना समय से, बैठना, पूरा ध्यान से गुरु की वाणी सुनना, एक शब्द मिस ना होना, ये भीतर जाके बहुत फायदा देता है। बहुत लगन थी उसकी भी, जिस दिन से आना शुरू किया था, SATSANG शुरू होने से दस मिनट पहले ही पहुंचने का नियम था। <coughs> बहुत लगन, बहुत प्यार, और सच में उस लगन ने फायदा दिया।
निंदा भी हुई, गांव वो लोग थोड़े पिछड़े हुए थे ससुराल वगैरह के, निंदा भी हुई, बातें भी हुई, गांव वाले भी बोले, लेकिन वो एक ही बात बोलते थे कि हमको जब अंदर से ही कुछ नहीं लग रहा हम दिखावा नहीं कर सकते। कोई भी बात करता था हम भगवान की रजा में राजी हैं, बस ठीक है। ये वही ना मजबूती जब अंदर जाना है। और बोले मेरे को यही लग रहा है बार बार अंदर से, तेरा संबंध किससे हुआ है? तेरा तो अविनाशी से संबंध है, इससे तो संबंध था भी नहीं कोई। वो अंदर ही जैसे ज्ञान प्रस्फुटित हो गया उस समय, अपना ही निश्चय जाग उठा। तो कितना अपने निश्चय से इंसान को पावर आता है, कितना अपने निश्चय से जागृति आती है। ये थोड़ी है कि हालत नहीं आती। अब देह धरे का दंड है, सबका हुको होए, पर ज्ञानी भोगे ज्ञान से, अज्ञानी भोगे रोए। ये तो देह धरे का दंड है, सबको ही है, कोई बड़ी बात नहीं है। कोई ऐसा घर ही नहीं है जहां समस्याएं नहीं हो, हालतें नहीं हो, परिस्थितियां नहीं हो, लेकिन आपका नजरिया वो मेन है, आपका निश्चय वो मेन है। अगर आपको अपने स्वरूप का निश्चय है तो हालत एकदम मिथ्या है। फुटबॉल मौत बन गई, ज्ञानी खिलाड़ है। अभी भी दो चार दिन पहले किसी के पास भेजा मैंने सत्संगियों को मिलने, इतना शरीर की हालत खराब है, ऑक्सीजन लगा हुआ है, थायराइड की वजह से शरीर ऐसा फूल गया है, बेड से बाहर जा रहा है, संभाल नहीं पा रहे हैं, स्किन अपने आप कटती जा रही है। ऐसी हालत में भी सत्संगी जो गए ऑलमोस्ट अनकॉन्शियस थे। इन्होंने बताया, उन्होंने याद किया है, आपके लिए पत्र भेजा है, आंखें खोल ली, उठ बैठी। ये कुछ सुनाए उसने इनको कितनी बातें सुना भेजी, मेरे को फलाने समय ऐसे प्यार दिया, मैंने ये प्रश्न किया, मेरे को ये उत्तर दिया। वो ये लोग SATSANG सुन के आ गए वहां से। बजाय सुनाते, धीरज देते, अगला व्यक्ति इतना स्ट्रांग होके बैठा है, कोई परवाह नहीं शरीर का जो हो रहा है होने दो, वरना कैसे हालात खराब है भाई, स्किन अपने आप कटती जाए, हड्डियां अपने आप टूटें, ऐसा शरीर पलंग से बाहर और धकेल के भी अंदर नहीं कर पा रहे, पूरी नहीं आ रही बॉडी बेड पे, क्या हालत हो सकती है आप सोचो। और अगला बैठ के सिर्फ आंख खोली इस भाव से अच्छा उनका संदेशा आया है, और उसके बाद बैठ के अपने अनुभवों की झड़ी लगा दी। अंदर जरूर वही मंथन चल रहे होंगे इस समय, जरूर वो तार जुड़ी हुई है भीतर की। इतना तो अंदर निश्चय किया है, पक किया है। उसका भी यही था सत्संग का नियम। कल ये लोग बता रहे थे सत्संग शुरू होने से पंद्रह मिनट पहले उसने जरूर पहुंचना है, चाहे आंधी हो, चाहे तूफान हो, चाहे कोई आए चाहे ना आए। तार गया नियम। जो ज्ञान भीतर चला गया कंटिन्यूअस, ये वैल्यू कोई कोई कर पाता है, लेकिन अगर कोई वैल्यू कर ले ना, जीवन में बड़ा अमर फल पा जाता है। अब इस समय कोई कुछ नहीं कर सकता, हॉस्पिटल वालों ने भी घर भेज दिया, कोई कुछ नहीं कर सकता, लेकिन कौन रक्षक है? अपना निश्चय, अपना ज्ञान, जो गुरु से प्रेम लगाया वो, वो अंदर निश्चय बन के बैठा है, कोई शिकायत नहीं है, हालत से शिकायत नहीं, सेवा के लिए शिकायत नहीं, कह रही सबके शुक्राने मान रही है घर बैठी, घर वालों के भी शुक्राने, गुरु के भी शुक्राने, निराकार के भी शुक्राने, कोई हाय तौबा है ही नहीं। कैसे हो सकता है ये? एक निश्चय से, वरना तो इतना इजी नहीं है ये सब भुगतना। अगर कल्पना भी करके देखो कोई आसान बात नहीं है। थोड़ी सी पीड़ा शरीर की हालत खराब कर देती है, और इतनी बड़ी परिस्थिति में अगले के पास शुक्रानों के अलावा कुछ नहीं है और महिमा के अलावा कुछ नहीं है। मेरे को तो हंसी आ रही थी, मैंने कहा हो सकता है जो ये अनकॉन्शियस कह रहे हैं, थोड़ी थोड़ी अनकॉन्शियस है, जान के ही आंखें बंद करके पड़ी रहती हो, नहीं तो सब पूछेंगे कैसी हो, ये तो नहीं हो रहा, वो तो नहीं हो रहा। भक्तों की चतुराई का भी कुछ कह थोड़ी सकते हो। बड़ी चतुराई होती है भगत के पास, कौन मत्था मारे दुनिया से, लोग पता लेने आते होंगे, रिश्तेदार आते होंगे, जान के पड़ी रहती होगी। आने जाने वाले भी कम भी, जब अगली होश में ही नहीं, क्या करने आए, चलो जान छूटी, मैं तो अपने में रहूं, कुछ नहीं कह सकते। कौन कितना बड़ा निश्चय अंदर से लिए बैठा है, कितनी बड़ी भक्ति कर रहा है, आप कुछ नहीं कह सकते। सबसे सीखते जाओ, आगे बढ़ते जाओ। बहुत अच्छा ज्ञान मिला हम लोगों को, बहुत अच्छी समझ मिली है। दादा भगवान के इस ज्ञान की समाधानता कमाल है। मूर्ख से मूर्ख व्यक्ति को समझ आ जाता है ये ज्ञान, बस निष्ठा कर ले, डिटर्मिनेशन। दादा ने बोला not time but determination is required. Determination हो जाए, स्ट्रांगनेस हो जाए अंदर से, देखो मौजी है।
ऐसे व्यक्ति को अब ये भी इंतजार नहीं है गुरुजी आएंगे और विमान ले आएंगे, वो तो बैठी विमान में है गुरु के, बैठी गुरु के पास है। ऐसे भगत हैं दादा के जिन्होंने दादा का वचन सिद्ध किया है कि मैंने शरीर को पहले ही छोड़ दिया, अब समय आके ये छोड़ जाएगा। आराम से बैठे, नहीं और कुछ नहीं, सत्संगियों को देख के रोना ही आ जाए, अरे तुम लोग आए, मैं तो सत्संग नहीं आ पाता, फलाना टीरा, कोई भी बहाना करके इंसान आंसू बहा ले। लेकिन लगन, प्रेम, भाव, निश्चय, इन सब की हमेशा जीत है। इसीलिए अपने निश्चय में मजबूत हो जाओ, हालतों को पिछाड़ दो, पीछे कर दो, तुम मजबूत होके बैठ जाओ। आया मां भगवान जय में नाहे शक गुमान, नानक लक्ष्मण मेरो ही नाम। जैसे क्षीर सागर में भगवान विष्णु बैठे हैं, ऐसे स्माइलिंग फेस से बैठो। मैं पुरुष अविनाशी, ये प्रकृति मेरी दासी। ऐसा बैठो मजबूत हो करके, तकिया लगा के बैठ जाओ आराम से। ये खेल है, चलेगा, मैं देखता हूं। बाकी अगर कहीं हमारा पार्ट प्ले करने की जरूरत पड़ती है, खेल था खेल डाला इसी चाल से, हमारी टर्न आ गई, लो हमने भी चल दी, खत्म। परे ले जाओ अपने को, परली पार, संसार को पार करके परली पार आ जाओ भगवान की तरफ, उपराम हो जाओ। उपरामता ही तो ज्ञान है। हर परिस्थिति से स्वयं को उपराम कर लेना, इससे बड़ा कोई ज्ञान नहीं हो सकता है। उपराम होकर के रहो। सब गुजरने वाला, इसको गुजरने से पहले गुजरा हुआ समझ लो तो दुख नहीं होगा। कल गुजरेगा नहीं, मैं आज ही इसको गुजरा हुआ जानता हूं, काम खत्म। अपने अंदर का आनंद कम ना हो, अपने अंदर कोई लहर ना उठे, मनोमय सृष्टि का नाश कर दो। ये मनोमय सृष्टि में ही तो खबरें पहुंचती हैं तो उलझन होती है। मनोमय सृष्टि का नाश कर दियो, आनंद स्वरूप होकर के बैठो।
हर वक्त अपने आनंद में, अपने निश्चय में। दादाजी बोलते हैं, मुख्य समझो ना शरीर, साखी पाने आया। मेरे को शरीर मत समझो, मैं तो साखी रूप हूं, मैं तो आनंद रूप हूं। तो आप दादा के बच्चे हो, आप भी इसी निश्चय में कूटस्थ हो जाओ और आप निश्चय करो, दादा की आशीर्वाद आपके साथ है, जरूर फलता है ये निश्चय। जो भी मन मनाभा होके ज्ञान का अभ्यास करता है, सफल जरूर होता है। ठीक।